Kindly subscribe my channel and hit on the bell icon for further notification.
Hello friends, welcome back in your best channel M S Coaching Institute. Friends, आज मैं लाइट लेसन में वीडियो नंबर 22 पढ़ाने जा रहा हूं और जिसमें मैंने refraction से लिया हुआ है Lateral Displacement Of Light. जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है what is the lateral displacement of the light. बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइए हम इसको समझते हैं। Lateral displacement क्या होता है, उस सिचुएशन को समझने से पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाह रहा हूं जिसके बारे में आप थोड़ा बहुत पहले से जानते हैं। सपोज that ये हमारा एयर का medium है और ये हमारा glass slab है। This is air and this is glass slab. Glass slab क्या होता है? स्लैब का मतलब टुकड़ा होता है, मतलब एक चपटा सा टुकड़ा, मतलब कांच का कोई भी चपटा सा टुकड़ा। तो ये रेक्टेंगुलर स्लैब, रेक्टेंगुलर साइज का एक ग्लास का टुकड़ा होता है जिसको हम लोग glass slab कहते हैं। प्रैक्टिकली इसको यूज भी किया जाता है। तो अब आप देखेंगे एयर का medium हमारा क्या होता है, रेयरर होता है, और glass slab मतलब ग्लास की बात की जा रही है तो कहीं ना कहीं एयर के कंपैरिजन में इसका medium कैसा होगा, that will be denser. ठीक है, अब यहां पर एयर से light ray incident कराई जा रही है, यहां पर एयर से light ray incident कराई जा रही है। आपको पता है रूल के हिसाब से अगर मैं स्केल से आपको दिखाना चाहूं, अगर ये वाला हमारा incident ray है, ये वाला हमारा incident ray है, तो रूल के हिसाब से ये जो मैंने डैश डैश किया है सीधे सीधे जाना चाहिए। लेकिन मैंने बताया था कि एक्चुअली होता क्या है, जब light ray एक medium से दूसरे medium में जाता है तो उनकी density में चेंजेस होता है, और जब medium के density में चेंजेस होने की वजह से स्पीड ऑफ द लाइट भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, और उन चेंजेस की वजह से लाइट रेज या तो नॉर्मल की तरफ बेंड होते हैं या नॉर्मल से दूर की तरफ बेंड होते हैं, और जिसे हम क्या कहते हैं, refraction of light कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो रूल के हिसाब से ये सीधे सीधे जाना चाहिए क्योंकि light ray हमेशा स्ट्रेट लाइन ट्रेवल करता है। बट ये क्या हो गया, बेंट हो गया। अब बेंट भी किधर की तरफ हो रहा है, अगर ये हमारा नॉर्मल है, जो आपको मालूम है ये नॉर्मल है, तो देखिए ये नॉर्मल की तरफ बेंट हो रहा है, नॉर्मल की तरफ बेंट हो रहा है। मेरे हाथ के मूवमेंट को देखिए, ये ऐसे होना चाहिए था बट ये बेंट हुआ और बेंट होकर के कुछ ऐसा बेंट हो गया। तो किधर की तरफ बेंट हो रहा है, नॉर्मल की तरफ बेंट हो रहा है। ऐसा क्यों? मैंने आपको बताया था कि जब रेयरर से डेंसर medium में light ray जाती हैं तो वो क्या होती है, नॉर्मल की तरफ बेंट होती हैं। तो ये बेंट हो गया।
यहां तक की चीजों को तो आप पहले से भी पढ़े हुए हैं, पर अब मान लीजिए ये वो बाउंड्री है जहां से लाइट रे अब बाहर फिर से निकलेगी, यहां से लाइट रे फिर से बाहर निकलेगी। अब आपको मालूम है कि ये डेंसर medium से फिर से किसमें आ गया, रेयरर medium में लाइट रे इमर्ज करेगी, निकलेगी। तो अब ये नॉर्मल से किधर की तरफ जाएगा? अब देखिए रूल के हिसाब से, मैं अब डैश डैश बनाऊंगा तो बहुत कॉम्प्लेक्स diagram होगा। रूल के हिसाब से सीधे सीधे ऐसे जाता, ये लाइट रे हमारा ऐसे जाता सीधे सीधे करके, लेकिन हो क्या रहा है, ये बेंट हुआ, और चूंकि ये डेंसर medium से रेयरर medium में आ रहा है, इसीलिए ये, ये नॉर्मल से क्या करेगा, दूर की तरफ भागेगा। देखिए मेरे मूवमेंट को देखिए, नॉर्मल से किधर जाता है, दूर की तरफ, इस तरह से इमर्ज होता है। ठीक है, तो ये जो हमारा लाइट रे है इसको हमने क्या कहा, emergent ray का। इमर्ज मतलब होता है निकलना, उसी से नाम बना emergent ray. ठीक है दोस्तों, अब आप इस चीज को देखिए, यहां पर ये इंसिडेंट एंगल हुआ, ये आपको ऑलरेडी मालूम है, यहां से refraction हो रहा है, तो नॉर्मल और ये रिफ्रैक्टेड रे के बीच के एंगल को क्या कहते हैं, रिफ्रैक्टेड एंगल कहते हैं। अगर यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहां पर आपको दिखा दे रहा हूं, ये रिफ्रैक्टेड एंगल हमारा है। ठीक है, अगर कंफ्यूजन हो रहा होगा। उसके बाद ये हमारा इमर्ज हो रहा है रे और ये नॉर्मल है, इनके बीच का एंगल क्या बनेगा, ई। ई का मतलब क्या होता है, emergent एंगल होता है, जो मैं आपको आगे दिखाता हूं, मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, अब यहां पर एक नेचर समझ में आया। नेचर क्या समझ में आया कि जब हम किसी भी लाइट रे को किसी ग्लास से, जस्ट इमेजिन करिए अगर यहां पर glass slab नहीं होता, अगर ये glass slab नहीं होता तो ये क्या करता है, लाइट रे सीधे सीधे अपने पाथ से ट्रेवल करता है, ये करता है ना। लेकिन क्या हुआ, glass slab से पास कराने की वजह से ये बेंट हुआ, ठीक है, इमर्ज हुआ तो फिर बेंट हुआ, तो ये बेंट तो हुआ, लेकिन एक नेचर समझ में आया कि ये बेंट भी किस तरह से हो रहा है। ये जो हमारा incident ray, यही हमारा incident ray है ना, सीधे सीधे जाता है, यही हमारा incident ray होता है ना। ये incident ray के साइड में, लेटरल मतलब साइड में बोलते हैं, लेटरल का मतलब होता है साइड में, ये साइड में मूव करता है, समझ में आ रहा है, साइड में मूव करता है, और इस तरह से मूव करता है कि ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। मतलब emergent ray और incident ray, ये जो हमारा incident ray, यही हमारा incident ray है पूरा, नॉर्मली देखेंगे, इनके बीच में एक पैरेलल डिस्टेंस क्रिएट होता है, या परपेंडिकुलर टू ईच अदर आप कह सकते हैं। तो यही जितना एक दूसरे से दूर हुआ incident ray और ये emergent ray के बीच में ये जितना भी डिस्प्लेसमेंट हुआ, डिस्टेंस क्रिएट हुआ, इसी को कहते हैं हम Lateral displacement. लेटरल मतलब साइड में, साइड में कितना डिस्प्लेस हुआ, ठीक है, तो ये जितना ज्यादा दूर होता जाएगा उतना ज्यादा हम उसको Lateral displacement कहेंगे, बढ़ता चला जा रहा है। ये चीजें आपको समझ में आ गई। अब यहां पर यहां पर मैंने लिख दिया है angle I is equal to incident angle, जो आप जानते हैं, angle R is equal to refracted angle, और ई जो है that is called emergent angle. अब जब ये चीज देखा गया, ये जो नेचर को देखा गया कि लाइट रे इंसिडेंट हुआ, फिर रिफ्रेक्ट हुआ और फिर ये इमर्जेंट हुआ, लेकिन इनमें एक नेचर पाया गया कि angle of I is equal to angle of E, incident angle emergent angle के बराबर पाया गया, ये एक नेचर पाया गया। और ये इमर्जेंट जो रेज था ये क्या था, ये हमारे incident ray के परपेंडिकुलर में साइड में डिस्प्लेस हो रहा है। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है पैरेलल में एक दूसरे के या परपेंडिकुलर कह सकते हैं, इसी को कहते हैं Lateral Displacement. तो इस प्रकार से हमारा जो डेफिनेशन बनता है वो क्या बनता है, the perpendicular distance between the emergent ray and incident ray when the light ray passes out of a glass slab is called lateral displacement. वो पर्टिकुलर डिस्टेंस, वो पर्टिकुलर डिस्टेंस जो क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है या पैरेलल डिस्टेंस बोल लीजिए, किसके किसके बीच का डिस्टेंस भाई, incident ray और emergent ray, इन दोनों के बीच में जो पैरेलल ये डिस्टेंस क्रिएट हो रहा है, यही डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, Lateral Displacement कहते हैं। कब ये Lateral Displacement होता है, जब लाइट रे इमर्ज होती है, कहां से, जब लाइट रे इंसिडेंट होती है किसी glass slab से, रिफ्लेक्ट होकर के फिर से इमर्ज होती है। मतलब जब लाइट रे किसी glass slab से इंसिडेंट होकर के इमर्ज होती है तो इन दोनों के incident ray और emergent ray के बीच के डिस्टेंस को क्या कहते हैं, Lateral Displacement कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जो मैंने ये बताया था angle I is equal to angle E होता है, incident angle is equal to emergent angle होता है, इसको याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है Lateral Displacement के लिए। Glass shift the light parallel, actually क्या हो रहा है, ये जो यहां पर Lateral Displacement हो रहा है, इसमें ये ग्लास क्या कर रहा है, ये ग्लास जो है लाइट को पैरेलल में शिफ्ट कर रहा है, नेचर के हिसाब से ऐसे जाता और ये इसको शिफ्ट कर रहा है, और ये ऐसे शिफ्ट कर रहा है कि ये दोनों लाइट एक दूसरे की क्या है, पैरेलल है। ये Lateral Displacement का बहुत ही इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। अब बात आती है कि कौन-कौन से factors हैं जिन पे Lateral Displacement depend करता है। What are the factors on that basis Lateral Displacement works.
पहला जो फैक्टर है वो है कि as much will be incident angle, lateral displacement will be so that. जितना ज्यादा इंसिडेंट एंगल होगा उतना ही ज्यादा Lateral Displacement होगा। तो पहला फैक्टर depend करता है इंसिडेंट एंगल पर, जितना ज्यादा इंसिडेंट एंगल ज्यादा पाया गया उतना ही ज्यादा Lateral Displacement पाया गया। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है as much will be refractive index. ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है मैं अगले अपने वीडियो में इसको बताने वाला हूं। जब मैं लॉ ऑफ refraction पढ़ाऊंगा तो वहां पर ये टॉपिक आएगा तो मैं उसको समझा दूंगा आपको। अभी बस याद कर लीजिए कि जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उस ग्लास का उतना ही ज्यादा Lateral Displacement होगा। बस इतना चीजें आप याद कर लीजिए, जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना ज्यादा Lateral Displacement होगा। तीसरा चीज होता है थिकनेस पर depend करता है। थिकनेस की बात की जाए तो जैसे मैं glass slab रेक्टेंगुलर शेप में बनाया था तो ये जो हिस्सा होता है इस, इसकी थिकनेस की बात कर रहा हूं। अब ये जितना ज्यादा, ये इतना है, अब मैं और ज्यादा कर दूं और ज्यादा कर दूं तो जितना ज्यादा थिकनेस का मतलब इसकी बात की जा रही है, इसको याद रखिएगा। तो ये जितना ज्यादा होगा Lateral Displacement भी क्या होगा, उतना ही ज्यादा होगा। यहां पे मैंने टी लिखा हुआ है, कंफ्यूज मत होइएगा, मैं ऐसे लिख दे रहा हूं। जितना ज्यादा थिकनेस, टी से मैंने थिकनेस लिया है, उतना ज्यादा Lateral Displacement. ये एरो ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ दिखाता है, अगर मैं नीचे कर दूं तो घटता हुआ दिखाएगा। और थर्ड चीज होता है, हर एक पर्टिकुलर यूनिक लाइट को देखा जाए तो वो लाइट जो है सेवन कलर का कॉम्बिनेशन होता है। तो ये जो Lateral Displacement के नेचर को यूनिक कलर के बेस पर भी स्टडी किया गया है और उसी के बेस पर ये Lateral Displacement की डेफिनेशन आपको दी गई है। तो जिस भी लाइट का कलर जिसका वेवलेंथ कम होगा, वेवलेंथ का मतलब आपको मालूम है, ठीक है, ऑलरेडी क्लास नाइन का टॉपिक है, आपको मालूम है। तो जितना कम वेवलेंथ किसी भी लाइट के कलर का होगा उतना ही ज्यादा उनमें Lateral Displacement पाया जाएगा। वेवलेंथ को लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, तो जितना कम वेवलेंथ होगा उतना ज्यादा वो डिस्प्लेस हो जाएगा। तो आपको मालूम है, अगर हम देखें व्हाइट रे से सेवन कॉम्बिनेशन होता है विबजियोर के हिसाब से, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। इसमें सबसे कम वेवलेंथ किसका होता है? वायलेट कलर का होता है। तो वायलेट का सबसे कम वेवलेंथ होता है, इसका मतलब Lateral Displacement किस कलर का सबसे ज्यादा होगा? वायलेट कलर का सबसे ज्यादा होगा। और रेड कलर का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है, इसलिए इसका Lateral Displacement क्या होगा? सबसे कम होगा। I hope कि आपको दोस्तों जो है Lateral Displacement क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, बट जो बेसिक रिक्वायरमेंट एक सीबीएसई बोर्ड से है, जो बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए, वो मैंने आपको क्लियर कर दिया है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया, टॉपिक समझ में अच्छे से आया, तो आप इसे लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें।
और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल M.S.Coaching Institute को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड हो तो आप उसे मिस न करें। Thank you so much.